Hello guys, welcome to the universal mystery tarot 1111। तो वो आप में क्या देखते हैं इसकी रीडिंग होगी। ये रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव है, ज़रूरी नहीं है कि हर एक चीज़ आपसे रेजोनेट कर जाए। तो take it resonate and leave the rest. चलिए देखते हैं कि आपके पर्सन आप में क्या देखते हैं, आपके पर्सन आप में क्या देखते हैं। तो प्लीज़ स्पिरिट बताएं जो भी इस रीडिंग को देख रहे हैं, उनके पर्सन उनमें क्या देखते हैं, क्या देखते हैं, कौन से ऐसे गुण देखते हैं, कौन सी ऐसी खूबसूरती देखते हैं। तो क्या देखते हैं मेरे व्यूवर्स में उनके पर्सन, प्लीज़ स्पिरिट बताएं उनके पर्सन मेरे व्यूवर्स में क्या देखते हैं। फाइव ऑफ वैंड्स। तो आपके पर्सन आप में क्या देखते हैं? आपके पर्सन एरीज, लियो, सेजिटेरियस हो सकते हैं या आप हो सकते हैं, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन हो सकते हैं, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो भी हो सकते हैं, टॉरस, हाँ टॉरस और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस में एक्वेरियस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो आपके पर्सन आप में क्या देखते हैं? आपके पर्सन आप में देखते हैं कि आपको पाना एक कंपटीशन के जैसा है। <laughs> आपको आ, आपसे बातें करना भी कहीं ना कहीं चैलेंजेस इन्हें लगता है, क्योंकि आप दोनों में आ, बहुत सारे आर्गूमेंट भी हो सकते हैं किसी भी चीज़ को लेकर, यानी आप दोनों जो हैं झगड़ते रहते हैं और प्यार भी है, लेकिन आप बहुत टैलेंटेड है, आपके पास बहुत एम्बिशियस है आप, इसी के वजह से आपके पर्सन आप में बहुत चैलेंजेस देखते हैं। मीन्स उन्हें ऐसा लगता है कि आप सीधी आ, सीधी खीर बोलते हैं ना, सीधी खीर नहीं हो, टेढ़ी हाथ से निकालने वाली। मीन्स बहुत कंपटीशन फील करते हैं आपको मनाना, आपसे प्यार आ, को जताना, मीन्स आपसे आपसे बातें करना भी इनके लिए कभी-कभी चैलेंजेस जैसा हो जाता है, क्योंकि आपके जितने सवाल होते हैं इनके पास उसके आंसर नहीं होते हैं। आपके पास जितना टैलेंट है शायद ही इनके पास उतना टैलेंट हो। उन्हें ऐसा लगता है कि आपको तो कोई भी पसंद कर सकता है क्योंकि आप बहुत टैलेंटेड हैं, और इसी के वजह से उन्हें कंपटीशन जैसा लगता है। ये पर्सन आपके लिए बहुत पैशनेट फील करते हैं। इंटेंसिटी स्पार्क आप में इतना है क्योंकि मेरे व्यूवर्स बहुत सेंसुअल हो सकते हैं, हॉट हो सकते हैं, सेक्सी हो सकते हैं, एंड डेफिनेटली इसमें कोई दो राय नहीं है क्योंकि यहाँ क्रिएटिविटी का कार्ड है। आप बहुत क्रिएटिव हो सकते हैं, टैलेंटेड हो सकते हैं, मल्टीपल टैलेंटेड हो सकते हैं, ग्राउंडेड हो सकते हैं, आपका नेचर कंपैशनेट मदरली हो सकता है या फिर फादरली भी हो सकता है, यानी आप केयरिंग नेचर वाले हैं। इसी के वजह से आपके पर्सन आपकी एनर्जी में बहुत ग्राउंडेड फील करते हैं, स्टेबल फील करते हैं, प्रोटेक्टेड फील करते हैं और कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लगता है कि आप हैं तो उनकी सिक्योरिटी है, नहीं तो ये इनसिक्योर भी फील करते हैं क्योंकि आपकी वाइब्रेशन ऐसी है। आपकी वाइब्रेशन में वो डेफिनेटली पोटेंशियल देखते हैं, मीन्स पोटेंशियल है आपके साथ उन्हें दिखता है, आपकी वाइब्स इतनी ग्राउंडेड है जिसके वजह से ये प्रोटेक्टेड फील करते हैं, सिक्योर फील करते हैं। और आपके साथ इस रिश्ते में अगर लॉन्ग टर्म तक ले जाया जाए तो आप लॉन्ग टर्म चलने वाले पार्टनर हैं, बहुत ही टैलेंटेड एंड एक्सट्रीम लेवल का पैशन है आप में <laughs> और ये पर्सन आपकी तरफ इतने अट्रैक्टेड है कि क्या, क्योंकि सर चारों तरफ जो है वैंस है, एडवेंचर्स है एंड इंटेंसिटी है, तो बहुत स्पार्कल इंटेंसिटी है, बहुत स्पार्क फील करते हैं, पुल फील करते हैं, मैग्नेटिक पुल फील करते हैं, इंजॉय करना चाहते हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं। ये पर्सन हो सकते हैं कि नॉन कमिटल भी हो। आप अपनी वैल्यू जानते हैं, यानी मेरे व्यूवर्स अपनी वैल्यू को जानते हैं, अपनी वर्थ को पहचानते हैं और आप ऐसे वैसे को तो चांस देने से रहे। <laughs> तो अगर आपकी शादी नहीं हुई है और आपने उस पर्सन के बारे में देख रहे हैं जो पर्सन आपके माइंड में चल रहे हैं, चाहे उनसे, तो वो पर्सन आपको लेकर अगर सीरियस भी हैं, क्योंकि यहाँ एट ऑफ पेंटिकल है, वो चाहते हैं इस रिलेशनशिप पे काम करना, लेकिन बहुत हार्डवर्क देखते हैं कि आपको मनाना, आपको रिझाना, आपको पटाना बहुत मुश्किल है। <laughs> क्योंकि फैंटेसी भी बहुत करते हैं कि आप कितने सेंसुअल हो, कितने हॉट हो, कितने सेक्सी हो, कितने आपके एडमायरर बहुत हो सकते हैं, मीन्स सीक्रेट एडमायर भी, और सामने से आपको जो है लोग अप्रिशिएट ज़रूर करते हैं आपको काम को लेकर, आपकी ब्यूटी को लेकर, आपके स्टाइल को लेकर लोग आपको बहुत बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। आपके पर्सन आपको अपनी दुनिया ही मानते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं चैलेंजेस ज़्यादा फील करते हैं, तो उन्हें ऐसा लगता है, डर जाते हैं जब आप गुस्सा होते हैं इनसे, तो उन्हें ऐसा लगता है कि अब ये जो आप दोनों का रिश्ता है वही कंप्लीशन के दौर से गुजर रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं ख़त्म सा हो गया है, क्योंकि आप अपनी वैल्यू समझते हैं, आप अपनी वर्थ को समझते हैं और टाइम पास तो आप करने देना ही नहीं चाहते हैं। तो आप जब भी किसी ऐसे रिश्ते, उन्हें भी पता है कि आप ऐसे रिश्ते में जाएंगे जहाँ आपको कमिटमेंट मिले, और आप, आपके पर्सन ने आपको कमिटमेंट दे दिया है तो definitely you are worthy of love. Means आपके पर्सन ये जानते हैं कि आप यही डिज़र्व करते हैं, मीन्स आपकी जैसी वाइफ या आपके जैसा हस्बैंड शायद ही इन्हें कोई मिले इस दुनिया में। उन्हें कोई भी आपके जितना हॉट, आपके जितना सेंसुअल और आपके जितना गॉर्जियस या हैंडसम शायद ही कोई दिखे।
तो आपके साथ लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं, सेलिब्रेट करना चाहते हैं और वो आपको में यही देखते हैं कि लॉट ऑफ प्लेफुलनेस की एनर्जी है, तो आपके पर्सन थोड़े से इमेच्योर ज़रूर होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। जॉयफुल नेचर होगा, मीन्स बहुत एक्सट्रोवर्ट भी हो सकते हैं एंड इनर वॉइस है तो उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत इंट्यूटिव हैं एंड बहुत साइकिक एबिलिटी है, आप उनसे एज में बड़े भी हो सकते हैं, लेकिन ये एज में अगर बड़े भी हैं आपके पर्सन तो भी इमेच्योर हैं, इनमें उतनी नॉलेज नहीं है स्पिरिचुअलिटी के बारे में, तो ये ए बी सी डी भी ना जानते हों, क्योंकि जैसे कार्ड्स निकले हैं उसी के अकॉर्डिंग मैं बोल रही हूँ, अपने हिसाब से मैं कुछ नहीं बोल रही हूँ, जैसे कार्ड्स हैं वैसे ही बोलती हूँ और इंट्यूटिवली ही रीडिंग होती है, तो आपके लॉजिकल माइंड में भी कहीं ना कहीं चीज़ें समझ में आए, तो मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि इंट्यूटिव होने के साथ साथ उसमें लॉजिकल वे में भी मैं रीडिंग करूँ, जिससे कि आप अंडरस्टैंड कर पाएँ कि आखिर सिचुएशंस कैसी निकल के आई है, मीन्स आपके पर्सन आपको कैसे देखते हैं। तो यहाँ नथिंगनेस है, तो बहुत स्पिरिचुअल मानते हैं, बहुत इंटेलिजेंट मानते हैं, ख़ास तौर से आप विज़डम से भरा हुआ पर्सन हैं, आप वर्ल्ड में भी चल सकते हैं, मीन्स आप में इतना ज्ञान है कि बियॉन्ड इल्यूज़न, इल्यूज़न को भी आप देखने की क्षमता रखते हैं। इस पर्सन में उतना कुछ, उतना एक्सपीरियंस इस पर्सन को नहीं है और ये पर्सन जो है फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है, तो बहुत ड्रॉन फील करते हैं। जब आप, हो सकता है कि जब आप इन्हें छोड़ गए होंगे या फिर इन्हें ऐसा लगता है कि आप ऐसे पर्सन हो जो लाइफ में बहुत एक्सपीरियंस हो, आपने अप एंड डाउन अपने लाइफ में देखा है और इसी के वजह से आप बहुत मैच्योर हो, अपने एज जितनी भी हो, लेकिन आप बहुत मैच्योर इंसान हो, बहुत फ्रेंडली इंसान हो, हर एक के साथ आपका नेचर बहुत फ्रेंडली होता है, चाहे वो बच्चा हो चाहे वो बड़ा हो, सबके साथ आप बहुत इंट्यूटिवली कनेक्टेड भी होते हैं और साथ में फ्रेंडली वे में कनेक्टेड होते हैं। लोग आपकी आ, आपके साथ जो है कंफर्टेबल फील करते हैं, मीन्स एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है आपका लोगों के साथ में। यही वजह है कि ये पर्सन आपको अपना बेस्ट फ्रेंड भी मानते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत अच्छे बेस्ट फ्रेंड हैं, जिनसे वो एक जिनके साथ वो कंफर्टेबल फील करते हैं, जिनके साथ वो एक सोलमेट का कनेक्शन फील करते हैं, जिनके साथ वो इतने कंफर्टेबल होते हैं, ऐसा लगता है कि उन्हें ऐसा लगता है कि आप उनकी कमियां सबसे अच्छे से जानते हो, यानी आप कमियों को अच्छे से जानते हो, यानी इस पर्सन की कमियां क्या-क्या है आपको अच्छे से पता है। तो यही वजह है कि ये पर्सन आपके साथ बहुत कंफर्टेबल है और उन्हें पता है ये भी कि आपने उन्हें उसी वे में एक्सेप्ट किया है, यानी कि उसी वे में आपने इन्हें अपना लाइफ पार्टनर बनाया है या फ्रेंड बनाया है, या जो भी आपका रिलेशनशिप किस सिचुएशंस स्टेटस है, यानी love स्टेटस जो भी हो या जो भी सिचुएशंस की स्टेटस है, आप बहुत एक्सेप्टेंस से भरे हुए हैं, यानी कि मेरे व्यूवर्स बहुत एक्सेप्टेंस मीन्स एक्सेप्टेबल पर्सन हैं, जिससे कि आप अपने ही पर्सन की कमियों को भी आपने एक्सेप्ट किया है और उनकी खूबियों को भी। यही वजह है कि ये पर्सन कंफर्टेबल भी हैं और स्टेबल भी रहते हैं आपकी एनर्जी में। आपको देखते हैं कि आप बहुत मोरालिटी पे चलने वाले इंसान हो, ऐसे वैसे में आप चलने वाले इंसान नहीं हो। आपकी मोरल वैल्यू है, आपका एक्सपीरियंस है, आप उसी के अनुसार जो है लाइफ में मेजर डिसीज़न लेते हो। आप बहुत इंटेलेक्चुअल हो सकते हैं, प्रैक्टिकल हो सकते हैं एंड डेफिनेटली आप रैशनल भी हो सकते हैं। तो जो भी इंटेलेक्चुअल लेवल पे आपका एक्सपीरियंस है, जो भी आपकी इंटेलिजेंस है, इसी के वजह से आप बहुत सक्सेसफुल हो सकते हैं अपने करियर में, अपने लाइफ में, अपने पर्सनल, अपना प्रोफेशनल जो भी आपका ग्रोथ है वो कहीं ना कहीं आपके एक्सपीरियंस और ख़ास तौर से इंटेलेक्चुअल एक्सपीरियंस के वजह से। इसलिए ये पर्सन आपकी रेस्पेक्ट भी करते हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन आपसे डरते भी हैं कि उन्हें ऐसा लगता है कि आपके सामने आपके सवालों के जवाब तो इनके पास नहीं है और बहुत डरते हैं ये आपसे। कंडीशनिंग है तो आप में वो एनर्जी है जिससे लोग आपकी तरफ ट्रैप्ड फील करते हैं। ऐसा लगता है कि आपने उन्हें मीन्स आपके एनर्जी में लोग अच्छा फील करते हैं, कंफर्टेबल फील करते हैं। लाइफ कैसे गो विथ फ्लो चलती है उन्हें नहीं पता चलता है, क्योंकि आपकी एनर्जी बहुत हीलिंग है और यही पर्सन, यही यही वो पर्सन हैं जो आपको वो खोना नहीं चाहते हैं, आपको अपने हमेशा अपने पास रखना चाहते हैं। तो बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी में देखते हैं, बहुत ही एक्साइटेड वे में देखते हैं, बहुत ही टैलेंटेड वे में देखते हैं एंड स्पार्कल वे में देखते हैं, पोटेंशियल वे में देखते हैं। साथ में आपको ये भी देखते हैं कि आप बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनालिटी हो, बहुत अपने लाइफ में पर्सनल प्रोफेशनल जो भी आप करते हैं उसमें आप अपना फुल एफर्ट्स लगाते हैं और यही वजह है कि ये पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट हुए बिना नहीं रह पाते हैं। तो अट्रैक्ट होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं और फिर उन्हें समझ नहीं आता कि <laughs> वो आपको अपना कैसे बना ले। तो गाइज़ ये थी आपकी रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मैं मिलती हूँ आपके नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए thank you so much and God bless you and I love you. Thank you so much.